Odisha में मेजर के मंगेतर और इंडियन आर्मी की बेटी के साथ हुए विभक्ति घटना को लेकर एक कांग्रेस ने प्रेस वार्ता की, जहां राष्ट्रीय प्रवक्ता Supriya Shrinate ने Modi सरकार से सवाल किया है कि जिस सौ दिन की सरकार को लेकर लगातार भाजपा का कहना है, वहीं सौ दिनों में क्या काम हुआ है। वहीं दूसरी ओर इस तरह की घटना लगातार सामने आ रही है, जहां एक तरफ यू पी एस सी घटना सामने आई तो वहीं दूसरी ओर उड़ीसा से एक घटना सामने आई जिसने पूरे देश को दहला दिया। उड़ीसा की पूरी घटना पर देखिए A1TV संवाददाता सौम्या मिश्रा की एक खास रिपोर्ट।
नरेंद्र मोदी जी के सौ दिन पूरे होने के साथ ही एक बड़ी खबर उड़ीसा से सामने आई है, जहां पर एक लड़की जो कि खुद एक लॉयर है, उसके साथ ही उसका मंगेतर जो है वो सिख रेजिमेंट में मेजर है और उसके पिता जो है वो इंडियन आर्मी से है। अब साफ तौर पे उस लड़की के साथ जिस तरह की बदसलूकी हुई है उसे लेकर के लगातार विपक्ष अब सरकार पर हमलावर है। साफ तौर पर जिस तरीके से उसके साथ अभद्र हरकतें हुई, उसके साथ सबसे पहले तो ईव टीजिंग होती है, जिससे बच के वो जब निकलती है तो वो कंप्लेंट करने के लिए आ, साफ तौर पे थाने पहुंचती है। थाने पहुंचने के बाद उसके साथ सबसे पहले मारपीट की जाती है, बदसलूकी की जाती है, जिसके बाद आ, उसके अंडरगारमेंट्स हटा करके उसके साथ बदतमीजी की जाती है, उसे छाती पर मारा जाता है। और इस सारी घटना के बाद अब उस लड़की की जो स्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा खराब है। वो स्थिति अपनी स्थिति को जिस तरह से जाहिर कर रही है, जिस तरह से उसके हालात हैं, उससे साफ तौर पर नजर आता है कि किस तरीके से उसके साथ विभत्स घटना को अंजाम दिया गया और किस तरीके से उसके साथ पुलिस स्टेशन में इस तरह की हरकत हुई है। न सिर्फ इतना बल्कि जिस एस एच ओ ने उसके साथ इस तरह की घट, घटना को अंजाम दिया, जिसने उसके साथ ये बदसलूकी की थी, उसे फिलहाल सस्पेंड कर दिया गया है। मगर आ, साफ तौर पे जो उस लड़की का कहना है कि आ, उस एस एच ओ ने अपने प्राइवेट पार्ट को दिखा कर करके उसके साथ कुछ अभद्र बातें की, जिसे कि अभी फिलहाल हम आपको नहीं बता सकते। और हालांकि इस सब के बाद जो है साफ तौर पर उस लड़की की स्थिति को देखते हुए अब विपक्ष सरकार पर हमलावर है। इस सिलसिले में कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता Supriya Shrinate ने भी अपनी बात रखी है। सबसे पहले आप वो सुनिए।
की वो इंडियन आर्मी ऑफिसर की मंगेतर है और जब वो वहां पर से अपने घर जा रही थी उसके साथ अभद्रता की, वो पुलिस स्टेशन गई संरक्षण और सुरक्षा मांगने, और उसका असली सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन, उसका असली यौन उत्पीड़न तो पुलिस स्टेशन में हुआ, जहां पर एक पुलिसकर्मी ने उसके निर, उसको निर्वस्त्र किया, एक पुरुष पुलिसकर्मी ने उसके अंडरगारमेंट्स उतार दिए, उसके ब्रेस्ट पे किक किया, अपनी पैंट उतार के अपने प्राइवेट पार्ट्स दिखाकर जो कहा वो मैं नहीं कह सकती हूं यहां पर। लेकिन इस तरह की वारदात इस देश में कैसे हो सकती है? इस तरह की वारदात को कैसे आ, आप इसको कैसे मान्यता दे सकते हैं? क्या चुप रहेगी बीजेपी? बहत्तर घंटे पहले प्रधानमंत्री वहां जाके महिला सशक्तिकरण की बात कर रहे हैं। आपको बंगाल का रेप दिखता है, दिखना चाहिए। यहां पर आप कुछ नहीं बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे?
आप बदलापुर पर नहीं बोलते, आप ओडिशा पर नहीं बोलते, बेटियां कहां सुरक्षित हैं? महिला आयोग चुप रहेगा। देश की राष्ट्रपति तो ओडिशा से आती हैं, उनका मन भयभीत था, निराश थी वो बंगाल के बाद, आज क्यों चुप हैं वो, क्यों नहीं बोल रही हैं? मैं महिला आयोग से कहना चाहती हूं कि आप बीजेपी का फ्रंटल बनना कब बंद करिएगा? आपको विपक्ष शासित राज्यों में महिला सुरक्षा दिखती है, भाजपा शासित राज्यों में जघन्य अपराध हो जाता है, नहीं दिखती है। आज उत्तर प्रदेश के संभल से मामला आया, रेप पीड़िता थी, आरोपी जेल से निकलता है, उसको गोली से मार के उसकी हत्या कर देता है। ये जंगल राज है आपका, यूपी से लेकर उड़ीसा तक आपका जंगल राज फैला हुआ है। आप क्या कहिएगा? आप महिलाएं हैं, हम लगातार इस मंच से इस बात को उठाते हैं, क्या करती है सरकार, किसको संरक्षण देती है? सरकार कुलदीप सिंह सेंगर से लेकर रामदुलार गौंड और ब्रजभूषण को संरक्षण देती है और इसलिए इन आरोपियों की हिम्मत बढ़ती है।
तो देखा आपने, ये सुप्रिया श्रीनेत का कहना है। वहीं इस लड़की की जो स्थिति है उसके बाद साफ तौर पर जो है इसे लेकर के न्याय की गुहार की जा रही है। कांग्रेस का कहना है कि साफ तौर पर मोदी जी को इसे लेकर के खुद आगे आकर कुछ कहना चाहिए। वहीं मणिपुर की घटना को भी सुप्रिया श्रीनेत ने सामने रखते हुए कहा कि इस तरह की घटनाएं लगातार देश में हो रही है, जिसके कारण लगातार अब इस पर लगाम लगाने की जरूरत है। वहीं इस सिलसिले में आपको बताते हैं कि दो दिनों पहले ही जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उड़ीसा गए थे और उन्होंने नारी सशक्तिकरण की बात कही थी, महिलाओं की सुरक्षा की बात की थी, लेकिन अब इस तरह की घटना ठीक बहत्तर घंटे बाद आना और अब इसे लेकर के लगातार सरकार पर सवाल उठाए जा रहे हैं, नरेंद्र मोदी पर सवाल उठाए जा रहे हैं। कैमरा जर्नलिस्ट राधे के साथ मैं सौम्या मिश्रा, A one T V.